वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। अर्थात घुमावदार सूंड वाले विशाल शरीर काय करोड़ सूर्य के समान महान प्रतिभाशाली मेरे प्रभु हमेशा मेरे सारे कार्य बिना विघ्न के पूरे करें। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सनातन धर्म में किसी भी शुभ तथा मांगलिक कार्य का शुभारंभ भगवान श्री गणेश की आराधना से आरंभ होता है। गणेश जी की आराधना से ही बुद्धि और विद्या का वर मिलता है। गणेश जी के वाहन चूहे को भी समस्त संकटों के जाल को काटने वाला माना गया है। भगवान श्री गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा जाता है। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों के सभी विघ्नों को हर लेते हैं। भगवान गणेश स्वयं रिद्धि सिद्धि के दाता और शुभ लाभ के प्रदाता हैं। वे भक्तों के बाधा, संकट, रोग दोष तथा दरिद्रता को दूर करते हैं। उनकी पूजा से समस्त प्रकार के संकट स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं और व्यक्ति को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। गणेश शब्द तीन शब्दों की युति अर्थात गा, णा एवं ईश से मिलकर बना है। गा शब्द ज्ञान को दर्शाता है, णा शब्द निर्वाण को दर्शाता है तथा ईश स्वामी के लिए संबोधित होता है। इस प्रकार इनका संपूर्ण मिलन ब्रह्मा, परमात्मा, आत्मा को परम तत्व के रूप में अभिव्यक्त करता है। भगवान श्री गणेश जी के बारह प्रमुख नाम हैं जो इस प्रकार हैं: सुमुख, एकदंत, कपिल, गजकर्णक, लंबोदर, विकट, विघ्ननाश, विनायक, धूम्रकेतु, गणाध्यक्ष, भालचंद्र, गजानन। पूजन के प्रथम में ही इन नामों से गणपति जी की आराधना करने का विधान है। इनमें से किसी भी एक नाम की आराधना करने से जीवन के सभी दुखों से मुक्ति मिलती है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, वैसे तो प्रत्येक दिन भगवान श्री गणेश जी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए, लेकिन बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश जी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। बुधवार का दिन भगवान श्री गणेश जी को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री गणेश जी का पूजन करने से भगवान श्री गणेश जी के साथ साथ बुध ग्रह की भी कृपा प्राप्त होती है। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों के सभी विघ्न बाधाओं को दूर करते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के कई उपाय बताए गए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने वाले कुछ ऐसे ही बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान श्री गणेश जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। भगवान श्री गणेश जी की कृपा से सभी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती हैं और जीवन में खुशियां आती हैं। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों की सभी बाधा, संकट, रोग दोष तथा दरिद्रता को दूर करते हैं।
दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी की सबसे प्रिय चीज है दूर्वा। दूर्वा एक प्रकार की घास होती है जो भगवान श्री गणेश जी को अति प्रिय है। भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए आज के दिन पाँच, ग्यारह या इक्कीस दूर्वा लें। इन्हें पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें। इसके बाद इन सभी दूर्वा को इकट्ठा करके पूजा में इस्तेमाल किए जाने वाले कलावे से इन्हें बांध दें। अब दूर्वा की इस गांठ को भगवान श्री गणेश जी को अर्पित करें। ध्यान रखें, दूर्वा को भगवान श्री गणेश जी के सिर पर रखना है। दूर्वा को कभी भी भगवान श्री गणेश जी के चरणों में भूल कर भी ना रखें। भगवान श्री गणेश जी को दूर्वा अर्पित करते समय इस मंत्र का जाप करें। मंत्र इस प्रकार है। इदम दूर्वादलम ओम गण गणपते नमः। इदम दूर्वादलम ओम गण गणपते नमः। इस तरह भगवान श्री गणेश जी को दूर्वा अर्पित करने से भगवान श्री गणेश अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। बुद्धि के देवता श्री गणेश जी की जिस पर कृपा हो जाती है, वो सभी सुखों का स्वामी हो जाता है। दोस्तों, अगर आप पर कोई ऐसा संकट आन पड़ा है जिसका हल नजर नहीं आ रहा, दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रहा, तो आप भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए करें ये आसान सा उपाय। उपाय करने के लिए स्नान करके स्वच्छ हरे रंग के वस्त्र धारण करें। हरे वस्त्र ना हो तो कोई भी और शुभ रंग के वस्त्र पहन सकते हैं, लेकिन भूल कर भी काले रंग के वस्त्र ना पहने। अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाइए और भगवान श्री गणेश जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद भगवान श्री गणेश जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। भगवान श्री गणेश जी को मोदक अति प्रिय है। अगर हो सके तो आप आज के दिन भगवान श्री गणेश जी को मोदक का भोग अवश्य ही लगाएं। भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश जी के सिंदूर से तिलक करें। अब आप थोड़ी सी हरी साबुत सौंफ लें। ध्यान रखें, आपको सौंफ के साबुत दाने ही लेने हैं। सौंफ लेने के बाद आप इन्हें कपड़े से पोंछकर साफ कर लें। इसके बाद आप सौंफ को एक छोटी सी कटोरी में रखकर भगवान श्री गणेश जी के सामने रख दें। अब आप भगवान श्री गणेश जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है। ओम विघ्न विनाशाय नमः। ओम विघ्न विनाशाय नमः। इस मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश जी से अपनी सारी परेशानियां कहें, दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने की प्रार्थना करें।
जो भी समस्या है उसे दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात अब आप एक कटोरी में थोड़ा सा कपूर रखें, इस कपूर को जला लें। इसके बाद भगवान श्री गणेश जी के सामने जो आपने सौंफ रखी है, उस सौंफ में से आप एक दाना उठाएं और ओम विघ्न विनाशाय नमः मंत्र का जाप करते हुए इस सौंफ के दाने को कपूर पर डाल दें। इसी तरह आप दूसरा सौंफ का दाना लें और फिर से ओम विघ्न विनाशाय नमः मंत्र का जाप करते हुए आप दूसरे सौंफ के दाने को भी कपूर पर डाल दें। इसी तरह आप कुल ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें और ग्यारह ही सौंफ के दाने कपूर पर डालकर जला दें। जब सौंफ के दाने पूरी तरह से जल जाएं, तब आप भगवान श्री गणेश जी की आरती करें और उनसे सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। इसके बाद जो कटोरी में बची हुई सौंफ है, उस सारी सौंफ को आप अपने दाहिने हाथ की मुट्ठी में दबा लें और इस सौंफ को अपने सिर पर से सात बार बारें, यानी कि इस सौंफ को आप अपने सिर पर सात बार क्लॉकवाइज घुमाएं। सौंफ को घुमाने के पश्चात अब आप किसी खुले स्थान पर जाएं। अपनी छत पर या अपने घर से बाहर आप किसी भी खुले स्थान पर जा सकते हैं या आप अपनी खिड़की के पास खड़े हो जाएं। अब आपको उत्तर दिशा की तरफ कमर करके खड़े होना है। उत्तर यानी कि नॉर्थ की तरफ आप कमर करके खड़े हो जाएं। इसके बाद इस सौंफ को आप अपने सिर के ऊपर से पीछे की तरफ फेंक दें। दोस्तों ध्यान रखें, आपको इस सौंफ को अपने सिर पर पीछे की तरफ उत्तर दिशा की तरफ ही फेंकना है। सौंफ को फेंकने के बाद आप अपने हाथ अच्छी तरह से धो लें। इसके बाद भगवान श्री गणेश जी के आपने जिस सिंदूर से तिलक किया है, इससे अपने मस्तक पर तिलक करें और भगवान जी को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से आपको भगवान श्री गणेश जी की कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश जी की कृपा से सभी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती हैं, परिस्थितियां अनुकूल हो जाती हैं, दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है। इसके साथ ही शनि देव से संबंधित दोष और राहु ग्रह से संबंधित दोषों से भी राहत मिलती है। दोस्तों ज्योतिष के अनुसार हरे रंग की वस्तुएं बुध ग्रह से भी संबंधित होती हैं। हरी सौंफ से इस उपाय को करने से बुध ग्रह भी शुभ फल प्रदान करते हैं। दोस्तों इस उपाय को आपको शाम के समय करना है। इस उपाय को आप वैसे तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन गणेश चतुर्थी या बुधवार के दिन इस उपाय को करने से बहुत ही जल्दी शुभ फल प्राप्त होते हैं। अगर आपको छोटी-छोटी बातों पर क्रोध आ जाता है, तो क्रोध को दूर करने के लिए आप लंबोदर गणपति को लाल रंग का पुष्प जैसे कि गुलाब, गुड़हल आदि चढ़ाएं। ऐसा करने से क्रोध दूर हो जाएगा और आप अपने आप पर काबू रख पाएंगे। दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के ये बहुत ही आसान उपाय हैं। माना जाता है भगवान श्री गणेश जिन पर प्रसन्न हो जाते हैं उनकी सभी बाधा, संकट, रोग दोष तथा दरिद्रता दूर हो जाती है और व्यक्ति को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.